अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे अगेन एक्सरसाइज 5.3, यानी कि पिछले लेक्चर में मैंने आप लोगों को 1 2 3 क्वेश्चन को सॉल्व किया था। आज हम जो रिमेनिंग पार्ट है 5.3 के, इंशाअल्लाह आज हम उसको कंप्लीट करेंगे और आज हमारा 5.3 ख़त्म हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अगर वीडियो पसंद आए तो आप लाइक ज़रूर कर दिया करें, ये एक मोटिवेशन होती है, ठीक है, तो इसको कंसिडर किया करें। बाकी एक एक चीज़ बहुत ध्यान से समझेंगे ना तो चीज़ें आसान है। जल्दबाजी में पढ़ना चाहेंगे, शॉर्टकट देखेंगे तो मैथमेटिक्स जो है शॉर्टकट का नाम नहीं है। सुकून से, तरतीब से, जिस तरह आप सोचो कि ये टॉपिक हम एक घंटे के क्लास में अगर हम देखें तो हम ये कवर करते हैं। अब यहाँ पर हम 10, 12, 15, 20 मिनट में इसको कवर कर रहे होते हैं। तो इस चीज़ को आप समझें, जिस तरह आप क्लास में एक घंटा पढ़ते हो सुकून से दिल लगाकर, इसी तरह अगर आप यहाँ पर 20 मिनट टाइम दोगे तो आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा अच्छी बात ये होती है वीडियो में अगर कोई पॉइंट समझ में नहीं आए तो हम दोबारा पीछे करके उसको दोबारा सुन लेते हैं, तो इंशाल्लाह चीज़ें हमारे पास क्लियर होती हैं, ठीक है। तो तकरीबन मेथड हमारे पास वही है, बस पिछले में और इसमें क्या फ़र्क है कि वहाँ पर हम एपी यूज़ कर रहे थे, यहाँ पर हमारे पास क्या यूज़ होगा, जीपी यूज़ होगा। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि हम क्या करते हैं, इस सीरीज को इटसेल्फ हम क्या करवाते हैं, सब्ट्रैक्ट करवाते हैं। इसके लिए हम इसी सीरीज को दोबारा लिखते हैं और an से पहले आप जानते हो जो पिछला टर्म होगा वो हमारा क्या होगा, an -1, और फिर हम क्या करेंगे, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। सब्ट्रैक्ट करने के लिए मैंने आपको बताया था कि ऊपर वाले में से फर्स्ट टर्म को हम वैसे लिखेंगे और इस तरह हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, यानी कि सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से, थर्ड टर्म को सेकेंड टर्म से, इस तरह हम क्या करेंगे, एक एक नंबर को सब्ट्रैक्ट करते जाएंगे। तो आप जानते हो सब्ट्रैक्ट करने में आप नीचे वाले का साइन क्या करते हो, चेंज करते हो, ठीक है। तो ये आपका माइनस होगा, इस तरह आप कॉपी में शो कर सकते हो, ठीक है। यानी कि जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो s minus S हमारा क्या हो जाएगा, 0। ऊपर वाले 3 को तो हम वैसे ही लिख देंगे। 6 माइनस 3 हमारे पास कितना होता है, 3। 15 माइनस 6 हमारे पास कितना होता है, 9। इस तरह एक एक टर्म को हम सब्ट्रैक्ट करते जाएंगे और an में से जब an -1 को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो उसका जनरल टर्म तो हम नहीं लिखते, लेकिन यहाँ पर हम क्या कहते हैं कि n -1 term तक, ठीक है। अच्छा, अब हमारे पास आखिर में ये प्लस का an, तो जो कि हमने साइन चेंज किया तो ये हमारे पास क्या बच गया, माइनस का an। इसे हम क्या कह देंगे, इक्वेशन नंबर 1, ठीक है। और बाद में इस माइनस an को हम कहाँ ले जाएंगे, लेफ्ट साइड पर, तो ये जीरो की जगह हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस का an।
अब यहां से देखें हमारे पास जो सीरीज बन रहा है वो सीरीज हमारा यहां से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। हम इसके लिहाज से भी देख सकते हैं कि एक टर्म को हम छोड़ के लिख रहे हैं, इसलिए यहाँ पर हम क्या लिख रहे हैं n minus 1। जिस तरह आप याद रखो, ये आपको बस याद रहना चाहिए क्लास, ठीक है। तो अब हमारे पास जो सीरीज है 3 9 27 81, इसको हम कंसीडर कर लेंगे, ठीक है। अच्छा, कंसीडर करने में इस 3 को हम नहीं लिखेंगे, सही, बाय मिस्टेक मैंने यहाँ पर लिख दिया है। जो स्टार्ट होगा वो कहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ से, ठीक है, 3 9 27 81 एंड सो ऑन, ठीक है। अच्छा, तो आपको दिख रहा है कि इस सीरीज का जो पहला टर्म है वो क्या है, ए है। उसके बाद हमें देखना है कि पिछले सवालात में इनका डिफरेंस सेम था, लेकिन अब अगर हम डिफरेंस देखें तो 9 माइनस 3 होता है 6, और 27 में से जब 9 को आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो 6 नहीं आता है, इसका मतलब डिफरेंस सेम नहीं है, ठीक है। लेकिन जब 9 को हम 3 से डिवाइड करवाएंगे तो हमारे पास क्या आएगा, 3 आएगा। 27 को जो हम 9 से डिवाइड करवाएंगे तो अगेन हमारे पास क्या आएगा, 3 आएगा। 81 को जो हम 27 से डिवाइड करवाएंगे तो हमारे पास क्या आएगा, 3 आएगा। इसका मतलब रेशो आपके पास क्या है, सेम है, और रेशो सेम का मतलब होता है कि ये जीपी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हम फार्मूला यूज करेंगे जीपी का, आप जानते हो ये हमारे पास जीपी का सम का फार्मूला है। तो यहाँ पर जो ए है आपका वो किसके बराबर है, 3 के। आर आपका किसके बराबर है, 3 के। मैंने आपको बताया 9 डिवाइड बाई 3, यानी कि आर भी हमारा किसके बराबर है, एन हम क्या लेंगे, n minus 1, ठीक है। इस फॉर्मूले में मैंने क्या कर दिया, इसको सब्स्टिट्यूट कर दिया। उसके बाद हमें सिंप्लीफाई करना है, तो 3 को जब हम इस 3 से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो इन दोनों का बेस क्या है, same, base same power add. इस 3 की पावर 1 है, तो जब इनको आप पावर ऐड करोगे तो +1 माइनस 1 क्या होगा, कैंसिल। हमारे पास क्या बच जाएगा, 3 की power n minus 3 divide by 3, ठीक है। ये हमारे पास इस सीरीज का सम आ गया। इसको हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर 1 में पुट कर देंगे, तो हमारे पास क्या बनेगा, ए एन, जैसे मैंने बताया था माइनस के ए एन को हम लेफ्ट साइड पर ले आएंगे। ये 3 आपके पास वैसे ही मौजूद था और जो सम आया वो क्या आया, 3 की power n minus 3 divide by 2। इसका आप एलसीएम ले लो तो हमारे पास क्या बनेगा, 6 प्लस 3n minus 3 और 6 माइनस 3 हमारे पास कितना होता है, 3। अब हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम ब्रेक कर देंगे ताकि इस पे हम सम का फॉर्मूला अप्लाई कर सके, ठीक है। या मैंने यहाँ पर क्या किया, 2 को बाहर निकाल लिया पहले, जिस तरह आप चाहो उस तरह देखो। तो यहाँ पर 3 की पावर n, और मैंने आपको बताया था ये 3 है यानी कि कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट के साथ ये मैं आपको शुरू से बताते हुए आ रहा हूँ कि हम क्या लेते हैं, n की पावर 0 और कांस्टेंट को हम बाहर लिखते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर हमारे पास 3 की पावर n आ गया, इसका मतलब हमारे पास इस टाइप का कोई फार्मूला नहीं है, तो उस पर हम क्या करेंगे, ऐसे ही सीरीज बनाएंगे। पहले हम 1 रखेंगे, फिर 2 रखेंगे, फिर 3 रखेंगे, इस तरह हम कहाँ तक जाएंगे, n तक जाएंगे, ठीक है।
यानी कि 3 की पावर 1, 3 की पावर 2, 3 की पावर 3 एंड सो ऑन, और आखिर में हमारे पास क्या हो जाएगा 3 की पावर n। इसके बारे में बात करूँ तो 3 तो आपका वैसे ही रहा। मैंने आपको बताया था कि n की पावर 0 का मतलब होता है हम क्या लेते हैं, n लेते हैं, ठीक है। अब अगेन आपको क्या करना है, इसका सम निकालना है, और आपको दिख रहा है कि ये अगेन आपके पास ये क्या बन रहा है, एक जीपी बन रहा है, ठीक है, क्योंकि 3 फिर 3 का स्क्वायर फिर 3 क्यूब, इसका मतलब a भी आपका 3 के बराबर है और r भी आपका किसके बराबर होगा 3 के, क्योंकि जब इन दोनों को हम डिवाइड करवाएंगे तो स्क्वायर से 3 कैंसिल हो जाएगा, आपके पास क्या बच जाएगा 3। इसका मतलब अगेन हमें क्या यूज करना है, फार्मूला। मैं आपको ऊपर फार्मूला बता चुका हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर डायरेक्ट लिख दिया है, ठीक है। शो अगर आप चाहो तो करवा सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो a आपका बराबर है 3 के, r भी 3 के बराबर है, ठीक है, जिस तरह हमने वहां पर सिंप्लीफाई किया। अब इस 3 को इससे हम ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करवा देंगे। अच्छा, इसको मैंने रिपीट कर दिया है, खैर। तो जब ये 3 आपस में मल्टीप्लाई होगा तो 3 मल्टीप्लाई बाय 3 की पावर n आपके पास क्या बन जाएगा, 3 की पावर n plus 1। जब ये 3 1 से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का 3, और यहाँ पर हमारे पास क्या है, प्लस का 6n, और इस 2 और 2 का आपस में आप क्या करवा दो, मल्टीप्लाई करवा दो, तो हमारे पास क्या बन जाएगा 4। इस तरह हमारे पास ये इसका सम बन जाएगा, ठीक है। अगले सवाल की तरफ आते हैं। हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर 5 है। अगेन सेम, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्ट करने का तरीका मैंने आपको बता दिया है, यहाँ पर आप लाइन लगाकर शो कर सकते हो, ठीक है। नीचे वाले का आपको क्या करना है, साइन चेंज करना है, और फिर आपको क्या करवाना है, सब्ट्रैक्ट करवाना है, ठीक है। तो पहले टर्म को तो हम वैसे ही लिख देंगे, यानी कि या 3 नहीं है, सॉरी कुछ टाइपिंग एरर की वजह से। यहाँ पर क्या आएगा आपके पास 7, ठीक है। अच्छा, 14 माइनस 7 कितना होता है 7। 45 में से जब 14 को आप सब्ट्रैक्ट करवाओगे तो कितना आएगा 31। 100 में से जब 45 को आप सब्ट्रैक्ट करवाओगे तो आपके पास क्या आएगा 79। अब आपको चेक करना है कि यहाँ पर डिफरेंस सेम आ रहा है या फिर आपका रेशियो सेम आ रहा है। तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पर डिफरेंस सेम आ रहा है आपके पास, ठीक है ना, रेशियो सेम नहीं है। और जहां डिफरेंस सेम आता है इसका मतलब वो हमारे पास क्या होता है, एपी होता है। तो एपी का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, n upon 2 2a plus n minus 1 into d। Difference का मतलब है second term minus first term, third term minus second term. हर बाद वाले टर्म को पहले वाले से आप सब्ट्रैक्ट करवाओगे तो उसका डिफरेंस सेम आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर ए किसके बराबर है आपका 3 के, 7 में से जब 3 को माइनस करोगे तो कितना आएगा 4, यानी कि आपका d किसके बराबर है 4 के, और n किसके बराबर है हमारा n minus 1 के। यहाँ पर आप सब्स्टिट्यूट कर दो और सब्स्टिट्यूट करने के बाद आपको सिंप्लीफाई करना है। 2 मल्टीप्लाई 7 हमारे पास कितना होता है 14, यहाँ पर 24 जब n से होगा तो 24n हो जाएगा। ये -1 -1 हमारे पास कितना होता है -2, और -2 मल्टीप्लाई 24 हमारे पास कितना होगा माइनस का 48। तो 14 में से जब 48 को आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो हमारे पास कितना बच जाएगा 24n minus 34। आपको 2 कॉमन दिख रहा है यहाँ पर, आप 2 कॉमन निकाल लो तो 2 से 2 हमारा क्या हो जाएगा, कैंसिल। तो हमारे पास जो इसका सम है वो बराबर हो जाएगा n minus 1 multiply by 12n minus 17, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर 1 में पुट कर देंगे। तो जैसे आप यहाँ पर इक्वेशन नंबर 1 में इसको पुट करोगे, ये इसकी वजह कर आगे हर जगह मसला होगा, यहाँ पर 7 है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप क्या करो, इस ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करवाओ, तो यहाँ पर अगेन आपके पास क्या है, 7 है, ठीक है। और इसे हम जब सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, 12n square वैसे ही आएगा, माइनस 17n minus 12n हमारे पास कितना होता है, माइनस का 29n, 17 प्लस 7, जब 17 प्लस 7 आप करोगे तो आपके पास कितना बनेगा, 24, ठीक है, डन। अब हम क्या करेंगे, इन सब पे अलग अलग सम का फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। तो आप जानते हो 12 बाहर आएगा, sum of n square minus 29 sum of n plus 24 है ना, ठीक है, 24 यहाँ पर होगा, और चूंकि कांस्टेंट है तो यहाँ पर हमारे पास क्या आएगा, n की पावर 0। इतनी सारी टाइपिंग में कहीं ना कहीं इश्यू आ जाता है, इसलिए मैं आपको वीडियो में ये चीजें क्लियर कर रहा हूँ, ठीक। अच्छा, यहाँ पर आपको क्या करना है, एन स्क्वायर का फॉर्मूला यूज करना है। यहाँ पर एन का फॉर्मूला आप जानते हो, एन स्क्वायर का फॉर्मूला मैं काफी डिस्कस कर चुका हूँ इससे पहले कि n multiply by n plus 1 2n plus 1 divide by 6। और यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, अभी भी मैंने आपको बताया था कि एन की पावर 0 का मतलब होता है एन, यानी कि 24n, ठीक है। अब आप सिंप्लीफाई करो, एलसीएम लो, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है 6 1 the 6, 6 2 the 12, इसको मैंने यहाँ पर क्या कर दिया है, कैंसिल, 6 1 the 6, 6 2 the 12। इसके अलावा बाकी को मैंने वैसे ही लिखा है। ये आपका है 24n, सही है। यहाँ पर फिर मैंने क्या किया, इस ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करवाया, आप भी चाहो मल्टीप्लाई करवाओ, ठीक है। और मजीद मैंने यहाँ से n को कॉमन निकाल लिया, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर क्या बचेगा, 24। बाकी इन दोनों ब्रैकेट को मैंने आपस में क्या करवाया, मल्टीप्लाई, ठीक है। बेसिक सा सिंप्लीफाई है। उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या किया, इसको मल्टीप्लाई करवा दिया, आपके पास ये 2 है और साथ साथ मैंने यहाँ पर क्या लिया, एलसीएम ले लिया, ठीक है। ये 2 जाके इससे मल्टीप्लाई होगा 2 से, तो 2 मल्टीप्लाई 2 हमारे पास कितना हो जाएगा, 4। इस 2 से मल्टीप्लाई होगा तो ये हमारे कितना हो जाएगा, 4। और 4 को फिर हम क्या करेंगे, इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करवा देंगे, तो 4 मल्टीप्लाई 2 कितना होता है, 8। n plus 2n ये 3 है, और जब 4 मल्टीप्लाई होगा तो 3 4 का कितना हो जाएगा, 12। और यहाँ पर हमारे पास क्या है, प्लस का 1, जब 4 आके 1 से मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, 4। यहाँ से 29 इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का 29n minus का 29, और यहाँ पर 24 था, जब 24 को आप 2 से मल्टीप्लाई करवाओगे, चूंकि हम एलसीएम ले रहे हैं, तो ये हमारे पास बन जाएगा 48, ठीक है।
इसी तरह हमारे पास अब इसको आप ऐड सब्ट्रैक्ट कर दो तो हमारे पास जब आप 29 में से 48 को सब्ट्रैक्ट करोगे, 48 और आपके पास यहाँ पर क्या है 29, तो जब इसको सब्ट्रैक्ट करोगे आप तो 8 में से 9 तो जा नहीं सकता, तो ये 18 हो जाएगा। एक जब इससे आप कैरी लोगे तो ये हो जाएगा 9 और 3 माइनस 2 कितना होता है 1, तो ये हमारे पास हो जाएगा 19, ठीक है, सही। तो ये हमारे पास इसका क्या बनेगा फाइनल आंसर तकरीबन। यहाँ पर इसको आप ठीक कर लीजिएगा, ये आपके पास कितना है 19 है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 6 है। सबसे पहले सेम काम हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। तो सब्ट्रैक्ट करने में हमारे पास क्या बनेगा, यहाँ पर 3 + 3 + 15 25 + 3 75 n - 1। किस तरह सब्ट्रैक्ट किया, पहले वाले को हमने वैसे ही लिखा, उसके बाद इन दोनों को हम सब्ट्रैक्ट करते गए, ठीक है। तो हमारे पास जो बन रहा है कि 6 माइनस 3 कितना होगा 3, 21 माइनस 6 कितना होगा 15, 96 माइनस 21 कितना होगा हमारे पास 25, 471 माइनस 96 कितना होगा 375 टू n minus 1, ठीक है। अब आपको दिख रहा है कि यहां पर हमारे पास क्या बन रहा है, सीरीज बन रहा है, ठीक है। अब इस पहले तो उसको मैं कंसीडर कर लूंगा और अब आप चेक करोगे इसके अंदर रेशियो सेम है कि डिफरेंस सेम है, ठीक है। तो 15 माइनस 3 हमारे पास होगा 12, लेकिन 75 में से जब 15 को आप सब्ट्रैक्ट करवाओगे तो आपके पास डिफरेंस सेम नहीं आएगा, इसका मतलब ये AP नहीं है। आप 15 को डिवाइड बाय 3 करो, 75 को 15 से डिवाइड करवाओ तो आपको दिखेगा 15 डिवाइड बाय 3 होता है 5, 75 डिवाइड बाय 15 कितना होता है 5। इसका मतलब ये हुआ कि आपका रेशो सेम है। तो यहाँ पर हम रेशो वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, यानी कि जीपी वाला फॉर्मूला। ए बराबर है 3 के, आर किसके बराबर है आपका 15 डिवाइड बाई 3, यानी कि ये होता है 5, तो 5 की power n minus 1 minus 1 divide by 4। इसको आप, ये हमारा क्या हो गया SN, इसको आप पुट कर दो इक्वेशन नंबर 1 में और फिर मजीद आप सिंप्लीफाई करो। यहाँ पर एलसीएम लो, 4 मल्टीप्लाई 3 कितना होगा 12, इस 3 को यहाँ देखें बहुत ध्यान से, 5 की पावर n minus 1, इसको मैं लिख सकता हूँ ना 5 की पावर माइनस 1 मल्टीप्लाई 5 की पावर n, power को मैंने ब्रेक कर दिया। जिस तरह आप जानते हो कि अगर 5 की पावर माइनस 1 है मल्टीप्लाई 5 की पावर n है तो इन दोनों का base same, base same power add, तो हम किस तरह लिखते हैं 5 की पावर माइनस 1 प्लस n, ठीक है। इसी तरह n minus 1 बोलो या माइनस 1 प्लस n बोलो, बात एक ही होती है। मैंने इसको क्या कर दिया ब्रेक, थोड़ा सिंप्लीफाई करने के लिए।
अब 5 की पावर -1 को मैं लिख सकता हूँ 1/5, ये भी आपका बिल्कुल बेसिक सा कानून है, आपने पढ़ा होगा, ठीक है। आगे देखें इस चीज को बहुत ध्यान से। उसके बाद हमारे पास इस 3, ये 1/5 हमारे पास है, तो मैं पहले तो यहाँ पर एलसीएम ले रहा हूँ कि ये 5 डिवाइड में ये 5 जगह क्या होगा, पहले 1 से मल्टीप्लाई होगा, यानी कि एलसीएम अगर मैं आपको दिखाऊं इसका, तो सबसे पहले 5 की पावर n 1 से मल्टीप्लाई होगा, यानी कि इसके नीचे हमारे पास क्या है 1 है, तो हम सबसे पहले दोनों डिनोमिनेटर को आपस में मल्टीप्लाई करवाते हैं और फिर क्या करवाते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो जब 1 जाके इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा 5 की पावर n, और 5 जाके जब 1 से मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या हो जाएगा 5, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर 5 की पावर n minus 5 को वैसे ही लिखा और इस 5 को इस 3 के नीचे मैंने क्या करवा दिया, डिवाइड करवा दिया, ठीक है। अब आप क्या करो, इसके ऊपर सम का फॉर्मूला अप्लाई कर दो, ठीक है। 12 का मतलब हमारे पास क्या, 1/4 को मैंने बाहर लिखा, 12 का मतलब कांस्टेंट हमारे पास 12, तो n की पावर 0, 3/5, और यहाँ पर हमने क्या किया, इन दोनों पे अलग अलग फॉर्मूला अप्लाई कर दिया। 5 की पावर n का मतलब है 5 की पावर n वैसे ही रहेगा और 5 का मतलब है n की पावर 0, क्योंकि ये कांस्टेंट है। मैंने आपको ये बताया कि 5 की पावर n इस टाइप का हमारे पास कोई फार्मूला नहीं है, तो n की जगह पर हम 1 2 3 4 और कहाँ तक पुट करेंगे, n तक। तो n की पावर 0 का मतलब होता है n, तो ये हमारे पास कितना हो गया 12n, 3/5 वैसे ही रहा, यहाँ पर 5 की पावर 1, 5 की पावर 2, 5 की पावर 3, कहाँ तक हम जाएंगे 5 की पावर n तक, ठीक है। और आखिर में माइनस का 5, n की पावर 0 का मतलब होता है n। Again ये आपके पास क्या बन रहा है, जीपी, तो यानी कि इसमें हम दोबारा क्या करेंगे, फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे जीपी का। तो आप जानते हो यहाँ पर ए भी किसके बराबर है 5 के, और आर भी आपका किसके बराबर है 5 के, क्योंकि 5 स्क्वायर डिवाइड बाय 5 किसके बराबर होता है 5 के। आप इसको सिंप्लीफाई कर लो, तो जब 5 इससे मल्टीप्लाई होगा तो हमारे पास, अच्छा मैंने क्या किया, बल्कि ये 5 से 5 आपका क्या हो गया कैंसिल, तो यहाँ क्या बच गया 3 मल्टीप्लाई बाय 5 की पावर n minus 1, और डिवाइड में हमारे पास क्या है 5 माइनस 1, 5 माइनस 1 कितना होता है 4, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पर क्या लिया एलसीएम, ये 4 जाके 12 से मल्टीप्लाई होगा और ये 4 जाके 3 से मल्टीप्लाई होगा, तो 4 को मैंने 12 से मल्टीप्लाई करवाया तो कितना हो गया 48, जब 4 को 3 से मल्टीप्लाई करवाया तो कितना हो गया 12, ठीक है। तो इसका मतलब ये 40n, 48n minus 12n आपके पास कितना होता है 36n। इस तरह हमारे पास आज का लेक्चर कंप्लीट होता है। कुछ टाइपिंग की वजह से इश्यू आया है तो उम्मीद करता हूँ कि इसको आप इग्नोर करोगे। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।